Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश स्टेट के आयुष के काउंसलिंग के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें 85 परसेंट स्टेट कोटा के लिए registration कर सकते हैं। इसमें गवर्नमेंट आयुर्वेद कॉलेज के लिए यूपी स्टेट के रहने वाले कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं, लेकिन यहाँ के प्राइवेट जो आयुर्वेद और बीएचएमएस के कॉलेज हैं उनमें अदर स्टेट कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं प्राइवेट आयुष कॉलेज के लिए। तो इसमें जो इसकी वेबसाइट है वो U G counselling dot Ayush U P dot in है। इसकी वेबसाइट पर आपको यहाँ registration करना है और यहाँ पर ही आपको काउंसलिंग रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलेंगी। तो इसमें सबसे पहले आप यूजी ब्राउज़र डाउनलोड करके इसकी जो शेड्यूल है वो चेक कर लें, इसकी कंडीशन चेक कर लें। इसके पर आप जितने भी जो मान्यता प्राप्त कॉलेज हैं उनकी लिस्ट चेक कर लें और फीस चेक कर लें। एक बार हम इसकी लिस्ट चेक करते हैं तो जो गवर्नमेंट आयुर्वेद, यूनानी और होम्योपैथी की कॉलेजें हैं, टोटल 583 सीट्स हैं इनमें, और इसकी जो फीस है वो दे रखी है। registration फीस वन थाउजेंड रुपीज़ है, ट्यूशन फीस टेन थाउजेंड है। इसके बाद डेवलपमेंट जो फीस है वो टू थाउजेंड रुपीज़ है, अदर फीस है टू थाउजेंड है, कासन मनी है वो फोर थाउजेंड है। तो इस प्रकार से कुल जो टोटल होगी वो नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़ होगी। इसमें जो आरक्षित श्रेणी के लिए है ट्यूशन फीस जो फिफ्टी परसेंट लगेगी, यानी कि फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ उनकी लगेगी नाइनटीन थाउजेंड की बजाय जो रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं। इसके बाद में हम देखते हैं यूनानी की, इसमें दो कॉलेज हैं, टोटल 150 सीट्स हैं इसमें। होम्योपैथिक की नाइन कॉलेजेस हैं इसमें। इसके बाद में हम बात करते हैं प्राइवेट कॉलेज की। जो प्राइवेट कॉलेज हैं उनका फीस इनके सामने दिया गया है, आप कॉलेज वाइज चेक कर लें, फीस चेक कर लें। टोटल इसमें 11 कॉलेज सॉरी 10 कॉलेज हैं और इनकी टोटल सीटें 754 सीट्स हैं। यूनानी की भी जो सीटें हैं 365 सीट्स हैं और इनकी फीस भी यहाँ दी गई है। होम्योपैथी की एक कॉलेज है प्राइवेट की जिसमें 100 सीट्स हैं। तो इस प्रकार से आप ये चेक कर सकते हैं कौन कौन सी कॉलेज हैं यूपी में और उनकी फीस क्या है। तो मैंने प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों कॉलेज के बारे में बता दिया है। अब हम बात करें इसका एक बार यूजी का जो ब्राउज़र है वो डाउनलोड करके देख लेते हैं, इसका काउंसलिंग शेड्यूल देख लेते हैं। तो काउंसलिंग शेड्यूल इसके registration की जो लास्ट डेट है वो ट्वेल्थ जनवरी ट्वेंटी वन है। इसके बाद में जो मेरिट लिस्ट आएगी वो फोर्टीन्थ जनवरी को आएगी इसमें। इसके बाद में जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे वो एटीन्थ जनवरी से ट्वेंटी थ्री जनवरी तक होंगे। इसके बाद में जो सीट अपग्रेडेशन की यानी कि जो एडमिशन की डेट होगी ट्वेंटी फाइव जनवरी होगी इसमें। इसके बाद में अपग्रेडेशन की डेट ट्वेंटी सेवन होगी और इसके बाद में जो आगे की सेकंड राउंड काउंसलिंग है उसके फिर से registration और चॉइस फिलिंग की जो डेट रहेगी वो 25 से 31 तक रहेगी। मेरिट लिस्ट आ जाएगी इसमें टू दिसंबर सॉरी टू फरवरी 21 को। तो इस प्रकार से सेकंड राउंड और मॉपअप राउंड की काउंसलिंग का भी शेड्यूल दिया गया है। टोटल जो इसमें लास्ट डेट रहेगी वो 27 फरवरी रहेगी। सिक्योरिटी डिपॉजिट के लिए भी इसमें दिया गया है, जो गवर्नमेंट के लिए अप्लाई करेंगे वो टेन थाउजेंड रुपीज़ इसमें पे करेंगे। इसके बाद में जो प्राइवेट कॉलेजेज हैं, होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज के लिए फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का बैंक ड्राफ्ट यहाँ पर आपको बनवाना होगा। तो इस प्रकार से ये कंडीशन दी गई है। ये आयुर्वेद के लिए, यूनानी होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेजों के लिए प्राइवेट के लिए फिफ्टी थाउजेंड है और गवर्नमेंट के लिए टेन थाउजेंड रुपीज़ का ये डीडी बनाना है। डीडी इसमें दिया गया है। ये निदेशक आयुर्वेद एंड यूनानी सेवा यूपी लखनऊ के नाम से बनाना है, पेएबल एट लखनऊ के नाम से बनाना है इसमें। इसके बाद में इसमें कंडीशन दी गई है, एलिजिबिलिटी क्या क्या है ये इसमें दी गई है, आप इनको रीड कर लें अच्छी तरह से। इसमें जो प्राइवेट के लिए कंडीशन दी गई है, ऐसे छात्र जिन्होंने NEET 2020 की परीक्षा में प्रतिभाग किया हो, NEET 2020 उत्तीर्ण किया हो तथा निर्धारित ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से वेबसाइट पर पंजीकरण करवाया हो ही काउंसलिंग के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। निजी क्षेत्र के आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथिक कॉलेजों, विश्वविद्यालयों की सीटों पर प्रवेश हेतु उत्तर प्रदेश राज्य का निवासी होना या हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की परीक्षा उत्तर प्रदेश से उत्तीर्ण करना अनिवार्य नहीं है, यानी कि प्राइवेट में अदर स्टेट कैंडिडेट भी एडमिशन ले सकते हैं। अब इसके अंदर जो बाकी कंडीशन है वो इसमें देख सकते हैं आप। इसमें जो एज का है वो पाँच पाँच उन्नीस सौ पचानवे से इकतीस बारह उन्नीस सौ पचानवे के लिए जो अनरिजर्व कैटेगरी है उनके बीच में एज होनी चाहिए। जो एस सी, एस टी और O B C P W D candidate हैं उनका पाँच पाँच उन्नीस सौ नब्बे से लेकर इकतीस बारह दो हज़ार तीन के बीच में जन्म हुआ होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये कंडीशन इसमें दी हुई है। अब हम बात करते हैं इसमें डॉक्यूमेंट्स की। जो डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है इसमें, जो टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट वगैरह होगी इसमें। इसके बाद में जो अगर यूपी स्टेट के रहने वाले हैं, यूपी के गवर्नमेंट आयुष कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके लिए मूल निवास यानी डोमिसाइल सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी। इसके अलावा जो रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनका सर्टिफिकेट, रिजर्वेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए और पीडब्ल्यूडी का भी सर्टिफिकेट होना चाहिए इसमें रिजर्वेशन की कंडीशन में। तो ये तो हो गई इसमें कंडीशन, शेड्यूल, सीट्स और फीस।
इसके बाद में बाकी कंडीशन आप इसके यूजी ब्राउज़र में आपको मिल जाएगी। अब इसका आपने registration कैसे करना है, तो registration के लिए आपको U G counselling dot Ayush U P dot in की वेबसाइट पर आप जैसे ही visit करेंगे इसमें registration का आपको ऑप्शन मिलेगा। इस registration के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपने नीट रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालना है। उसके बाद में सबमिट करना है। फॉर्म ओपन हो जाएगा। पूरे फॉर्म को आपने फिल करना है। फिल करने के बाद में आपको पूरा registration सबमिट कर दोगे कि तो आपको registration नंबर मिल जाएंगे। ये registration नंबर मिलने के बाद में आपको registration फीस डिपॉजिट करनी है। तो जैसे ही आप registration फीस डिपॉजिट करने के लिए registration फीस पर क्लिक करेंगे तो ये एसबीआई कलेक्ट का फॉर्म ओपन हो जाएगा। स्टेट बैंक कलेक्ट का जैसे ही फॉर्म ओपन होगा आपने I have read and इस पर क्लिक करना है और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो सेलेक्ट कैटेगरी में आपने UP AYUSH NEET counselling 2020 एक ही ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके क्लिक करने के बाद में आपने जो registration नंबर मिले हैं आपको यूपी की जो आपने आयुष की काउंसलिंग का जो पहले registration करवाया इससे पहले वाले स्टेप पर वो registration नंबर यहाँ पर डालना है, फिर नीट का रोल नंबर डालना है, सबमिट करना है। तो जैसे ही सबमिट करेंगे इसमें फीस पेड का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको इसमें फीस पेड कर देना है। फीस पेड करने के बाद आपका registration कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप इसका registration कर सकते हैं और इसकी सारी कंडीशनें देख सकते हैं UP AYUSH counselling की। बाकी जैसे जैसे अपडेट मिलती रहेगी मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूँगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।